प्रेंट राम राम कैसे हैं आप सब एकदम बढ़िया देको हमों आ गए हैं हर रोज की तरह अपना बढ़िया वाला लाइब सेशन लेकर हैं लेकिन हर दिन हमारे साथ जो जो कलाकार होते हैं वो बहुत सारी पर्सनल बाते भी खोल देते हैं राज हैं जिनको आज कल आप बड़ी प्यार करने लगे हैं उनका नाम है गोलू चाचा स्वागत करें उनका चलिए स्वागत करते हैं मेहुल जी का साथ बढ़ बेचे की लाइव सेशन में नमस्ते मीनू मौसी कैसी हैं आप देखे हम तो बढ़िया है आप बताईए आप कैसे है हम ठीक है गोलू चाचा का आप सब को नमस्ते सभी दर्शकों को हमारा बहुत सारा प्यार और कैसे है सब दर्शक देखे सब दर्शक एकदम बढ़िया है और साथी बता दे कि मतलब जब से आप आए हैं आते के साथ ही आपने सब के दिल में जगे बना लिए है क्या कहेंगे मेहुल जी क्या कहें ये दर्शकों का प्यार है और ये किरदार ही ऐसा है गोलू चाचा का जो सभी लोग प्यार करेंगे गोलू चाचा से क्योंकि वो है तो चाचा लेकिन दिल से है बच्चे इसलिए हमेशा बच्चों के साथ रहते बच्चे यानि जो यंगर जनरेशन है उनके साथ तो बच्चों के साथ उनका प्यार और बड़ों के साथ उनका आधर तो ये किरदारी ऐसा है जो सबका दिल उभा लेगा देखे चाचा है चाचा का किरदारी ऐसा है रियल लाइफ हो चाचा जी सबके चहीते होते हैं हम बिल्कुल अगरी करते हैं आप से ये बात चाचा जी फूपा नहीं होता फूपा जी थोड़े से थोड़े से सडी हल होते हैं लेकिन चाचा हमेशा प्यार देता है हलो हाँ जी हाँ जी मीनमाफी हाँ जी अच्छे पूछ रहे attendance मेहल जब आपके पास एक गोलू का किर्दार आया था तब आपके दिमाग में कोई पहले संकोच आया कि मतलब आपने आते के साथ ही बुदा नई हम तो गोलू बनेंगे जब इनोंने गोलू का किर्दार हमें एक्सलेण किया बहुत खुछमिशाज इंसान ने जो मैं भी हूं और वो लोगों को हसाना अच्छा लगता है उनको मुझे भी हसाना अच्छा लगता है गोलु चाचा हसाते वक्त भी वो लिहाज रखते हैं किसी को हर्ट नहीं करते हैं फिर वो बले हम उमर अपने बुजूर्ग हो या फिर बच्चे हो मजाकी में मजाक के टोन में भी वो किसी को हर्ट नहीं करते हैं वो भी मैं भी वैसे ही करता हूं तो I could relate a lot to the character so मैं तो बहुत excited सा जैसे उन्हें ने character narrate किया और जट से हाके तो अरे वाँ अच्छा इक बात बताईए अभी तो साधी ब्याओ का मामला चल रहा है गर में है वो भीड भाड जमा है गोलु के घर में तो उसके बारे बताईए कितना मज़ा आ रहा है सब के साथ एकदम अवाला सूट करने में देखिए अब जब शादी होती है न हमारे नॉमल इंडियन हाउस होल में तो वैसे ही इतने सारे लोग आ जाते हमारी फैमिली वैसे ही बढ़ी है उपर से शादी के माहौल में और लोग आ गए तो उसमें तो सोने पे सुहागा हो गया है और ऐसे माह और पैणने में एक हम अनु के लिए और नु चांचा का सिंप अब और बड़ी का सिरियल है करें के इन शादी के माहौल प क्यों डिया कर अदे शार्यार्स हूं के लिए धर इन Пом फैमिली में रहता होगा, तो आप देखेंगे कि यह जो इस फैमिली में जितने भी किरदार है, वो बहुत अलग-अलग किरदार है, लेकिन जब वो साथ में रहते हैं, तो एक unity आ जाती, फिर भले वो दुख हो या सुख हो, वो एक दुसरी की पीट समालते हैं, प्यार भी उ उतना ही करते हैं, हिचाई भी उतना करते हैं, लेकिन साथ भी उतना ही रहते हैं, बिल्कुल अपने तो अपने ही होते हैं, अच्छा, इससे पहले आपने देखे एक बात बताए कि जो गोलू चाचा है, वो गुन-गुन और अभिनःव, अनुभव, दोनों की जोड़ी ज एक बात उससे पहले मैं मीनू मौसी बताना चाहूंगा यूजुली शादी में न मीनू मौसी ऐसा काम करती है जोड़ी जमाने का यहां पर गोलू चाचा कर रहे है। में दोस्त अबरोड से आया था और एक फ्रेंड थी जो मेरे गाहूं से आया थी यहां इसी घर में मिले थे और हम परसो ही 31st को भी सेलिबरेटेड दिया 18th मैरेज अने उसरी तो I can say that मैं रियल लाइप पे भी ऐसे मैंने एक क्यूपिट का काम किया एक बार मीनुवासी आवाद आ रही हमारी मेरा एक दोस्त अबरोड से आया था और एक मेरी फ्रेंड गाहूं से आया थी तो उन दोनों को हमने मिलाया था और अभी 31st को 31st को हमने उनकी अठारवी शादी की सालगीरा मनाई तो रियल जिन्दगी में भी हमें एक बात क्यूपिट बन चुके हैं तो अनु और गुन-गुन के लिए तो हमें बनने में और भी मज़ा आ रहे है तो फिर तो मतलब यह जब सीन फिल्मा रहे थे आप जोड़ी जमाने का अनुभव और गुन-गुन का तो आपको वही अचारक बच्चा हो गया हूँ 20 साल पुराना तो मेरे लिए तो बहुत ही नॉस्टेल्जिक था और मज़ा भी आया और अभी तक तो हमने शुरुवात की यह अनु गुन-गुन को साथ में लाने की यह काफी समय चलेगा साथ में लाने के लिए उनको क्योंके दोनों बहु अच्छा अच्छा एक बात बताईए यह जो सीरियल आया है कभी-कभी इत्वाक से यह बाकी सीरियल से कितना अलग है आप अपने दर्शकों से क्या कहेंगे इस मामले में देखे बाकी सीरियल्स जो हम आज कर देख रहे हैं सभी सीरियल्स में बहुत जादा ड्रामा है या स्टोरी इस वेरी फास्ट मूविंग यह जो सीरियल है यह आपको पुरानी फिल्मों की आद दिला देगी जैसे बासु चैटर जी के फिल्में हुई या रिशी केज मुकर बड़ी इस वेरी फिल्में हुई जहां इद्डम आराम से चीजह होती थी बड़ी सी अम म्यों एन क तो इसमें आपको बहुत सारे छोटे-छोटे मोमेंट्स दिखेंगे जहां आप रिलेट कर पाऊगे कि हमारे साथ कभी ना कभी लाइफ में ऐसा हुआ था तो ये थाश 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 वाला शोट नहीं है ये बहुत ही स्मूद से धीरे धीरे अपने आप अराम से नाओ से जा रहे हैं वैसा वाला शोट इसलिए I'm sure audience को ये शोट पसंद रहे है सभी बता है आए क्या वो तो आई रहा है दिखें मंडे से आ रहा है और लोगों ने अभी से गुन-गुन अनुभाव और आप सभी की फैमिली को प्यार करना सो मतला शुरू कर दिया है अच एक बास बताईए ये शादी बिहार का सिलसला चल रहा है तो नाज गाना भी जो सेट वाली फैमिली वो हम इतने घुल मिल गये हैं दो महिनों में के रियल लाइफ भी हम ऐसे ही मस्ती मजाग करते रहते हैं केक काटते रहते हैं डांस करते रहते हैं अभी शादी का जो हम सीन सूट कर रहे थे तो हमको रातों को करना था नाइट शूट था हमारा तो ए हम लोगों ने बिना म्यूज़िक के घरबा करना शुरू कर दिया आरे वाउ पर तो वो कुछ लोगों ने रेकॉर्ड किया और अगले दिन हमको याद भी नहीं था कि हम बिना म्यूजिक के घरबा कर रहे थे देखे ऐसा है off camera जितना प्यार रहता ह hem वो on camera कहीं न कहीं दिखाई ही दे जाता है क्यों सही कहीं कि नहीं 100% सही का आपने यह जो chemistry off camera होती है वो ही जहलती है on screen जब camera roll होता है जितना comfort level off camera आपके co actors के साथ आपका होगा वही आपको जब camera roll होता है तो comfort level दिखता है यह बिल्कुल सही बात कही है आप अच्छा देखिये सीरियल तो खेर बाकी लोग बहुत पसंदा रहा है और हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है जिस तरही कि से जोड़ी जमाई जा रही है और जिस तरही से रंग जमने वाला अच्छा धोल डीजे वाले नाज गाने होंगे या धोलक वाला भी होगा कुछ जैसे हमने कहां मिक्षर है धोलक वाला भी है और डीजे वाला भी है और इसके अलावा अक्च्छल गाने भी है जो हमारा अनुभव गाने वाला है तो इसमें बहुत अच्छे अच्छे पुराने गाने हैं जो लोग गुन-गुना ना अच्छा लगेगा लोगों को जिनको सुनके लोगों को अपने पुराने दिन याद आ जाएंगे पुरानी गर्ल्ट्रेंट से याद आ जाएंगे तो I'm sure people will look forward पर उनको मज़ा आएगा देखने में और एक दिन देखके अगले दिन देखने के लिए वो इंतजार करें चले देखे अब तो यही कहेंगे कि मतलब आने वाली कहानी में कैसे चाचा जी जो गोलू चाचा है वो कैसे जोड़ी जमाएंगे अनुभव और गुन-गुन की यह देखना मतलब बहुत मज़दार रहेगा देखिए हम तो इंतजार कर रहे हैं साधी विहा का जो सीक्वेंस आने वाला है बाकी दर्शकों से भी कहेंगे कि लगे रहीएगा देखते रहीएगा ठीक है सही कहीं कि नहीं आप भी कह दीजिए इद्दम सही कहा आपने दर्शक प्लीज देखते रहेए अनु और गुन-गुन की प्यार की कहानी जहां पे सिर्फ गोलु चाचा नहीं धीरे धीरे करके हमारे तरफ के पूरी कुल्षेष्ट परिवार ये कोशिश करेगा कि कैसे अनु और गुन-गुन को हम साथ ले आए और कैसे गुन-गुन हमारे घर का हिस्सा बढ़े तो देखते रहे आप कभी-कभी इत्तिफाक से सोमार से श्वनिवार तक शाम को साथ बजे स्टापलस पर और साधना जी मीनू मौसी आपसे भी बात करके बहुत अच्छा लगा मुझे लगता है कहीं मीनू मौसी में थोड़ा सा गोलु चाचा है और गोलु चाचा में थोड़ी सी मीनू मौसी है तैंक्यू सो मुसी भी चुपके लगा लेंगे एक सीम में मारे साथ करेंगे जी हम अपने घर में टीवी चला के कभी-कभी इतिफाक से उसमें जैसी गाने बजेंगे हम भी नाशना सुरू कर देंगे हमारे घर में भी आपकी साधी ब्याद चल रही है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद बाकी दर्सकों से एक चीज़ कहेंगे कि कभी-कभी इतिफाक से तो देखा ही रहे हैं लेकिन हम मीनु मुसी भी कभी-कभी इतिफाक से बड़िया बड़िया कलाकार ले आती है अपने साथ और बहुत सारे इतिफाक से राज भी खुल जाते हैं कहां सिर्फ यहां साथ बोवर बेटिया में तो का करना है आपको सिर्फ साथ बोवर बेटिया का यूट्यूब चनल सब्सक्राइब करना है तो अभी चलते हैं कल फिर मिलेंगे बाई-बाई